संकल्प और सफलता की कहानी अनमोल की प्रेरग्गा था भारत के एक छोटे से गाउं में अनमोल नाम का एक युवा रहता था अनमोल का जीवन साधारण था लेकिन उसके सपने असाधारण थे वह एक गरीब परिवार से था परंतु उसके मन में एक अध्वितिय जुनून था वह अपने जीवन में कुछ बड़ा करना चाहता था अनमोल की कहानी केवल एक व्यक्ति की कहानी नहीं है यह उन सभी लोगों की कहानी है जो अपने सपनों के लिए संघर्ष करते हैं और कठिनाईयों को पार करते हुए सफलता की उंचाईयों को छूते हैं अनमोल का प्रारंभिक जीवन अनमोल का जन्म एक छोटे से किसान परिवार में हुआ था उसके माता-पिता खेती करके अपना जीवन यापन करते थे अनमोल का बच्पन खेतों में काम करते हुए और गाव के स्कूल में पढ़ाई करते हुए बीता अनमोल को पढ़ाई में बहुत रुची थी लेकिन गाव के स्कूल में सुविधाओं की कमी थी फिर भी अनमोल ने कभी हार नहीं मानी वह सुबह जल्दी उठता, अपने माता-पिता के साथ खेतों में काम करता और फिर स्कूल जाता अनमोल का शिक्षा के प्रती जुनून अनमोल का सपना था कि वह उच्च शिक्षा प्राप्त करे और अपने परिवार और गाव का नाम रोशन करे हलांकि उसके गाव में कोई उच्च विद्यालाय नहीं था इसके बावजूद उसने स्वयम पढ़ाई करके और गाव के एक शिक्षक की मदद से दस्वी कक्षा की परिख्षा पास की अनमोल के अच्छे परिणामों ने उसके माता-पिता और गाव के लोगों को गर्व से भड़ दिया अनमोल का शहर में कदम दस्वी कक्षा के बाद अनमोल ने शहर जाने का निर्णाय लिया ताकि वह अपनी पढ़ाई जारी रख सके शहर में रहना आसान नहीं था अनमोल के पास बहुत कम पैसे थे और उसे एक छोटे से कमरे में रहना पड़ा उसने अपने खर्चों को कम रखने के लिए ट्यूशन पढ़ाना शुरू किया दिन में वह कॉलेज जाता और रात में बच्चों को ट्यूशन पढ़ा था अनमोल की संघर्ष और मेहनत अनमोल के लिए यह समय बहुत कठिन था शहर की जिंदगी उसके लिए नई थी और उसे कई चुनावतियों का सामना करना पड़ा लेकिन अनमोल ने अपने सपने को कभी धुंदला नहीं होने दिया उसने अपनी पड़ाई पर ध्यान के इंद्रित किया और दिन रात मेहनत की उसकी मेहनत का फल मिला और उसने बारहवी कक्षा में शीर शिस्तान प्राप्त किया बारहवीं के बाद अनमोल ने एक प्रतिष्ठित विश्व विद्यालाय में दाखिला लिया यहां भी उसकी आर्थिक स्थिति ने उसे कई बार परेशान किया लेकिन उसने अपनी मेहनत और द्रड़ संकल्प से सब कुछ पार कर लिया उसने अपनी पढ़ाई जारी रखने के लिए स्कॉलर्शिप हासिल की और साथ ही एक पार्ट टाइम जॉब भी किया अनमोल को असफलताओं से सीख अनमोल के जीवन में कई बार असफलताओं भी आई एक बार जब उसने एक महत्वपूर्ण परीक्षा में अच्छा प्रदर्शन नहीं किया तो वह बहुत निराश हुआ लेकिन उसने हार मानने की बजाए अपनी गलतियों से सीखने का निर्णे लिया उसने अपनी कमजोरियों को पहचाना और उनमें सुधार किया उसने यह समझा कि असफलताएं सफलता की ओर जाने का रास्ता दिखाती है अनमोल की सफलता की शुरुवात अपने द्रढ संकल्प और कड़ी मेहनत के बल पर अनमोल ने अपनी सनातक की पड़ाई पूरी की और एक प्रतिष्ठित कमपनी में नौकरी हासिल की यह उसकी पहली बड़ी सफलता थी उसकी कमपनी में भी उसकी मेहनत और लगन ने उसे उच्च स्थान दिलाया कुछ ही वर्षों में उसने कमपनी में एक महत्वपूर्ण पद प्राप्त कर लिया समाज की सेवा अनमोल की सफलता केवल उसकी अपनी नहीं थी उसने अपनी सफलता को समाज की सेवा में भी लगाया उसने अपने गाव में एक स्कूल खोला ताकि वहां के बच्चों को अच्छी शिक्षा मिल सके उसने एक संस्था की भी स्थापना की जो गरीब और जरूरतमंद च्छातरों को शिक्षा और वित्तिय सहायता प्रदान करती थी प्रेरणा का स्रोत अनमोल की कहानी सिर्फ एक व्यक्ति की सफलता की कहानी नहीं है यह उन सभी के लिए प्रेरणा है जो अपने जीवन में कुछ बड़ा करने का सपना देखते हैं अनमोल ने साबित किया कि कठिनाईयां और विपरीत परिस्थितियां हमें रोक नहीं सकती यदि हमारा संकल्प और मेहनत मजबूत हो अनमोल की सीख अनमोल की कहानी हमें यह सिखाती है कि सपने देखना महत्वपूर्ण है कोई भी लक्ष बड़ा या छोटा नहीं होता हमारे सपनों को साकार करने का प्रयास ही हमें विशेश बनाता है कठिनाईयों से घबराना नहीं चाहिए जीवन में आने वाली कठिनाईयां हमें मजबूत बनाती है और हमें हमारी क्षमता का एहसास कराती है लगातार मेहनत करना जरूरी है बिना मेहनत के सफलता नहीं मिलती हमें निरंतर प्रयास करते रहना चाहिए असफलताओं से सीखना चाहिए असफलता हमें सिखाती है कि हम कहां गलत थे और हमें अपने प्रयासों को और बेहतर करने के लिए प्रेरित करती है समाज के प्रतिजम्मिदारी सफलता का असली मतलब तब है जब हम अपनी सफलता का उपयोग, समाज की भलाई के लिए करें निशकर्ष अनमोल की कहानी उन सभी लोगों के लिए प्रेरणा दायक है जो अपने जीवन में कुछ बड़ा करना चाहते है उसकी मेहनत, संकल्प और समाज के प्रति उसकी जिम्मेदारी हमें यह सिखाती है कि असली सफलता वही है जो न केवल हमारे जीवन को बहतर बनाए बल्कि दूसरों के जीवन में भी सकारात्मक परिवर्तन लाए अनमोल ने अपने जीवन से यह साबित किया कि यदि हम सचे मन से मेहनत करें और कभी हार न मानें तो हम अपने सपनों को साकार कर सकते हैं अनमोल की कहानी हमें यह संदेश देती है कि किसी भी परिस्थिती में हमें अपने सपनों को नहीं छोड़ना चाहिए हमें अपनी मेहनत और संकल्प के बल पर अपने लक्षियों की ओर बढ़ते रहना चाहिए और अपने समाज और देश के लिए कुछ अच्छा करने का प्रयास करना चाहिए यह कहानी हमें प्रेरित करती है कि हम भी अपने जीवन में कुछ ऐसा करें जिससे ना केवल हमारा जीवन सुधरे बलकि समाज और देश का भी भला हो अगर इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो तो कमेंट में अपना नाम जरूर लिखना